Hello friends, welcome to A24 Knowledge official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Delhi Subordinate Service Selection Board DSSSB की न्यू Recruitment Notification के ऑनलाइन फॉर्म Apply Process के बारे में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो ये नोटिफिकेशन है ये फ्रेंड्स आपके जारी की गई है आपके एडवर्टाइजमेंट नंबर 08/2022, जिसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं 19 अक्टूबर 2022 से 18 नवंबर 2022 तक। यहाँ पर जो ये वैकेंसीज हैं ये फ्रेंड्स आपके यहाँ पर पोस्ट कोड के अकॉर्डिंग आपको वैकेंसीज की डिटेल यहाँ पर देखने को मिल जाती है। साथ में फ्रेंड्स अप्लाई करने से पहले इसकी फ्रेंड्स जो एलिजिबिलिटी कंडीशंस हैं वो आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं। जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन है वो आपका फ्रेंड्स यहाँ पर फुलफिल करना ज़रूरी है अगर आप इसमें आवेदन करना चाहते हैं। तो अप्लाई करने से पहले फ्रेंड्स एक बार इसकी जो डिटेल्स हैं वो आप चेक जरूर कर लें। और साथ में फ्रेंड्स इससे रिलेटेड जानकारी आपको मिल जाएगी वीडियो डिस्क्रिप्शन में Jobrasta डॉट कॉम पर, जहां पर जाकर आप इसकी डिटेल्स को चेकआउट कर पाएंगे। अगर आप एप्लीकेबल हैं, एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो आप इसमें ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। बात करेंगे इसके फॉर्म अप्लाई प्रोसेस के बारे में। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, ये इसका लॉगिन पोर्टल है और जहाँ पर आपको करंट वैकेंसीज यहाँ पर मिल जाएंगी। आपको यहाँ पर क्लिक टू साइन इन का एक ऑप्शन मिलता है। अगर आप पहले से रजिस्टर हैं इस पोर्टल पर तो डायरेक्टली आप यहाँ पर साइन इन पर क्लिक करेंगे और आपकी बेसिक जानकारी फिल कर कर आप यहाँ से लॉगिन कर लेंगे। इसके अलावा अगर आप पासवर्ड भूल गए हैं तो फॉरगेट पासवर्ड कर सकते हैं। पहली बार फॉर्म को अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं और पहली बार अगर आप रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो आपको click here for new registration का ऑप्शन मिलता है। आप फ्रेंड्स मल्टीपल टाइम रजिस्ट्रेशन नहीं कर सकते, ये चीज़ आपको यहाँ पर ध्यान रखनी होगी। तो रजिस्ट्रेशन करने के लिए सबसे पहले फ्रेंड्स आपको click here for new registration वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। इसके बाद आपका जो रजिस्ट्रेशन पेज है ये ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए कुछ इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं। स्टार जो मार्क्स हैं वो मैंडेटरी है। रोल नंबर फ्रेंड्स आपको दिया गया है। अगर कुछ इस तरह का रोल नंबर आपका है तो आपको नॉर्मली यहाँ पर जो न्यूमेरिकल वैल्यूज है वो ही आपको जो आपके रोल नंबर है उसमें आपको यूज करनी है। इसके लिए फ्रेंड्स नीचे देखिए आपको यहाँ पर डाटा दी गई है, नेम ऑफ the applicant. तो फ्रेंड्स आपका जो भी नाम है वो आप यहाँ पर एंटर करेंगे। अब फ्रेंड्स मेरा यहाँ पर रजिस्ट्रेशन पहले से ही है तो मैं आपको सिर्फ सैंपल के तौर पर बता रहा हूँ कैसे आप यहाँ पर डाटा को एंटर करते हैं। तो सबसे पहले फ्रेंड्स यहाँ पर आप नाम एंटर करेंगे। आपका फ्रेंड्स जो डीओबी है, मीन्स डेट ऑफ बर्थ है, वो क्या है वो आपको यहाँ पर देना होगा। तो डेट, मंथ एंड ईयर वो फ्रेंड्स आप यहाँ पर एंटर कर देंगे और इसके बाद फ्रेंड्स दोबारा से आप इसे यहाँ पर कंफर्म करेंगे। तो ये बेसिक सी जानकारी है जो कि आपको फिल करनी होगी। इसके बाद है रोल नंबर। रोल नंबर ध्यान रखिएगा, सिर्फ आपको फ्रेंड्स यहाँ पर जो आपके अल्फाबेट्स हैं, न्यूमेरिकल वैल्यूज जो है वो आपको यहाँ पर एंटर करनी है। ये एंटर करने के बाद आपको आपका पासिंग ईयर देना है, मतलब आपने इसको कब पास किया है आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं।
इसके बाद फ्रेंड्स नीचे है जेंडर, तो जेंडर सेलेक्ट कीजिए। इसके बाद आपकी नेशनलिटी हो गई। आपका फ्रेंड्स फादर नेम क्या है और आपका जो मदर नेम है वो क्या है, वो आपको यहाँ पर एंटर करना होगा। तो ये बेसिक सी जानकारी है आपकी पर्सनल डिटेल्स की, जो कि आप फ्रेंड्स अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर एंटर कर देंगे। ये एंटर करने के बाद नीचे एक ऑप्शन है स्पाउस नेम का, मतलब पति या पत्नी का नाम, तो आपका ये एप्लीकेबल है तो आप ये दे सकते हैं। आपका मोबाइल नंबर क्या है, तो 10 डिजिट का मोबाइल नंबर और आपकी मेल आईडी आप यहाँ पर एंटर करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स गेट ओटीपी पर क्लिक करेंगे, आपके पास एक ओटीपी आएगी, वो ओटीपी आपको वेरीफाई करनी होगी। नीचे है आईडी प्रूफ। अब देखिए आधार कार्ड अगर आप एज ए आईडी प्रूफ दे रहे हैं तो यस करेंगे। आपके 12 डिजिट का आधार कार्ड नंबर, आधार कार्ड पर नाम क्या है वो आपको देना है और उसके बाद एक पासवर्ड आपको जनरेट करना है। अगर आपके पास आधार कार्ड नहीं है और आप यहाँ पर नो करते हैं तो कोई भी एक ID proof, driving licence, PAN card, passport या वोटर आईडी आप चूज कर सकते हैं। और उसके बाद फ्रेंड्स आपका जो आईडी प्रूफ नंबर है उस पर नाम क्या है और साथ में वो आपको अपलोड भी करना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स नीचे है आपका पासवर्ड सेक्शन। तो पासवर्ड देखिए फ्रेंड्स कम से कम 8 कैरेक्टर का होना चाहिए, upper case, lower case, digit और स्पेशल कैरेक्टर आपके उस पासवर्ड में होने चाहिए। सैंपल फ्रेंड्स मैं यहाँ पर लिख देता हूँ आपके सामने कि आप यहाँ पर जो पासवर्ड यूज करेंगे इसमें आपको फ्रेंड्स अपर केस यूज करना है, इसके अलावा आपको स्मॉल लेटर्स यूज करने हैं, नंबर्स यूज करने हैं और कोई भी स्पेशल कैरेक्टर आप यूज कर सकते हैं। तो पासवर्ड आप यहाँ पर इस तरह से जनरेट कर लेंगे। इसके बाद अंडरटेकिंग देंगे, उसके बाद यहाँ से प्रीव्यू चेक करेंगे और उसके बाद यहाँ से डिक्लेयर कर कर सबमिट कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स अब हम बात करते हैं अप्लाई प्रोसेस के लिए। तो सबसे पहले फ्रेंड्स आपको यहाँ पर क्लिक टू साइन इन का ऑप्शन मिलता है, आप इस पर क्लिक करेंगे। अब आपने जो रजिस्ट्रेशन किया है उसमें जो डेट ऑफ बर्थ है, आपकी डेट ऑफ बर्थ, आपका टेंथ का रोल नंबर, टेंथ का पासिंग ईयर और जो पासवर्ड आपने क्रिएट किया होगा और ये कैप्चा को डालकर आप यहां से साइन इन कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आप अपने पोर्टल पर लॉगिन हो जाएंगे, मीन्स डैशबोर्ड पर लॉगिन हो जाएंगे और यहाँ पर देखिए आपको पोस्ट कोड मिल जाता है, पोस्ट का नाम मिल जाता है और आपको अप्लाई का लिंक मिल जाता है। आप इनमें से जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहें उस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। मैं सिर्फ यहाँ पर डाटा जो फिल करूंगा वो सैंपल के तौर पर करूंगा, आपका जो एक्चुअल डाटा है वो आपको यहाँ पर फिल करना होगा। तो अप्लाई करने के लिए आपको फ्रेंड्स अप्लाई now वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर देखिए आपकी बेसिक जानकारी आपको ऑटोमेटिक फिलअप मिलेगी। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो सेक्शन है वो है आपके एड्रेस का। तो यहाँ पर फ्रेंड्स एड्रेस सबसे पहले आपसे पूछा गया है प्रेजेंट और उसके बाद पूछा गया है आपका परमानेंट एड्रेस। तो आपको फ्रेंड्स जो भी आपका एड्रेस है, जो भी अपने एड्रेस में लिखते हैं वो पूरा एड्रेस आप यहाँ पर एंटर कर सकते हैं। और इसके लिए फ्रेंड्स आप यहाँ पर जो है इस ऑप्शन का यूज़ करेंगे और यहाँ पर जो पास जो आपका यहाँ पर जो एड्रेस है वो आप मेंशन कर देंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर देना है आपका पिन कोड और ये आपका प्रेजेंट एड्रेस है। अगर ये सेम है तो आप सेम इस पर क्लिक कर सकते हैं, अलग अलग है तो आप अलग अलग एंट्री कर सकते हैं। कैटेगरी क्या है, जनरल है तो जनरल सेलेक्ट कीजिए। अगर आपकी कैटेगरी यहाँ पर ओबीसी है उस कंडीशन में ओबीसी दिल्ली है तो ओबीसी दिल्ली सेलेक्ट कीजिए और अपने कास्ट कैटेगरी की जो डिटेल्स है वो आप फिल करेंगे।
अगर आउटसाइड दिल्ली है तो फ्रेंड्स उस कंडीशन में आपको कोई भी रिजर्वेशन नहीं मिलता, आप जनरल से ही यहाँ पर काउंट किए जाएंगे। अगर आप एससी या एसटी कैंडिडेट हैं उस कंडीशन में फ्रेंड्स आप यहाँ पर आपका जो एससी सर्टिफिकेट नंबर है सेंटर का वो देंगे, इशूइंग डेट देंगे, इशूइंग स्टेट देंगे, किस स्टेट से ये इशू हुआ है आप यहाँ से उसे सेलेक्ट कर सकते हैं। और उसके बाद फ्रेंड्स इशूइंग अथॉरिटी एसडीएम, तहसीलदार, जिला मजिस्ट्रेट किसने ये जारी किया है वो आपको देना होगा। इसी तरह से ईडब्ल्यूएस का भी ऑप्शन आपको मिलता है तो आप ईडब्ल्यूएस की जानकारी यहाँ पर प्रोवाइड कर सकते हैं। तो ये फ्रेंड्स आपको आपके अकॉर्डिंग यहाँ पर आपकी कैटेगरी सेलेक्ट करनी है। सब कैटेगरी कोई है तो आप सेलेक्ट कर सकते हैं, नहीं है तो ब्लैंक छोड़िए, डिक्लेरेशन कीजिए और उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट कर दीजिए। इसके बाद आएगा फ्रेंड्स आपका देखिए फोटो अपलोड। अब फोटो यहां पर कैसे अपलोड होती है, तो फोटो अपलोड होती है सबसे पहले post card size. Post card size क्या होता है, तो फ्रेंड्स इसके लिए साइज आपको दिया गया है फाइव सेवन इंच का, जिसके लिए फ्रेंड्स आपको यहाँ पर जो है फोटो अपलोड करनी होगी। इसके लिए फ्रेंड्स आप एम एस पेंट का यूज़ कर सकते हैं या फ्रेंड्स आप जो फोटोशॉप होता है उससे भी फोटो को साइज जो है वो फाइव बाई सेवन कर सकते हैं। और इसके लिए फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए कुछ फॉर्मेट दिए गए हैं जिसमें आपको ये अपलोड करना होगा। तो आप ब्राउज पर क्लिक करेंगे, फाइल को सेलेक्ट करेंगे और अपलोड करेंगे। ध्यान रखिएगा ये आपकी पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ नहीं है, ये आपकी पोस्ट कार्ड साइज फोटोग्राफ है जो कि पाँच बाई सेवन में आपको यहां पर अपलोड करनी होगी। इसके बाद नीचे आपका सिग्नेचर है, इसके बाद लेफ्ट थंब इंप्रेशन है और आपका राइट थंब इंप्रेशन है। और इसके लिए फ्रेंड्स आपको देखिए जो विड्थ दी गई है, ये विड्थ आपको ध्यान रखना जरूरी है, इसी विड्थ में आपका ये अपलोड होगा। अगर ये अपलोड नहीं हो रहा है, कोई भी अगर आपको मान लीजिए कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप एम एस पेंट का यूज कर सकते हैं और एम एस पेंट में जाकर आप विड्थ और हाइट को चेंज कर सकते हैं। अब यहाँ पर फ्रेंड्स अपलोड करने के बाद देखिए आपको जो प्रीव्यू है वो देखने को मिल जाएगा। अगर मैं आपको यहाँ पर बताऊं कि एम एस पेंट में आप कैसे विड्थ और हाइट चेंज कर सकते हैं, जैसे मान लीजिए सिग्नेचर है, इसका जो विड्थ है वो 140 है, हाइट आपकी 110 पिक्सल है। तो आप फोटो साइन या जो भी आप यहाँ पर पिक्सल चेंज कर रहे हैं उसे आप एम एस पेंट में ओपन कर लेंगे। यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाएगा आपको रिसाइज का, या फिर आप कंट्रोल प्लस डब्ल्यू दबाएंगे तो ये ऑप्शन आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आने के बाद आपको पिक्सल सेलेक्ट करना है और मेंटेन एस्पेक्ट रेशियो को अनटिक कर देना है। जो पिक्सल आपसे वहां पे मांगे गए हैं जिसमें आप विड्थ और हाइट चेक कर सकते हैं, जो आपसे मांगी गई है वो आप यहां पर मैनुअली फिल करेंगे और उसके बाद इसे ओके करके यहां पर फाइल पर जाकर सेव या सेव एज कर सकते हैं जेपीजी फॉर्मेट में। और इसके बाद फ्रेंड्स आपका ये डाटा यहां पर अपलोड हो जाएगा और उसके बाद फ्रेंड्स आप नेक्स्ट स्टेप पर जा सकते हैं। नेक्स्ट स्टेप पर आने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए अब आपको उस पोस्ट के लिए जो मैंडेटरी क्वालिफिकेशन है वो आपको देखने को मिलेगी। अब बीसीए है, बीई बीटेक है या ग्रेजुएशन की डिग्री आपके पास है, आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। आप कोई भी ऑप्शन को सेलेक्ट करें और उससे रिलेटेड देखिए आपको यहाँ पर जो क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया है वो आपको यहाँ पर मिल जाएगा। इसमें सबसे पहले आपको क्वालिफिकेशन सेलेक्ट करनी होगी। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर डिसिप्लिन सेलेक्ट करना होगा, परसेंटेज आपको यहाँ पर देनी होगी तो आप परसेंटेज यहाँ पर एंटर करेंगे। किस स्टेट से आपने इसको पास किया है वो आपको जानकारी देनी है, बोर्ड या यूनिवर्सिटी कौन सा है वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर इसमें ये ऑप्शन नहीं है तो आप अदर सेलेक्ट कर सकते हैं और उसके बाद आपकी जो मैनुअली एंट्री है आपकी यूनिवर्सिटी की वो आप देंगे। Month and year of passing आपको देना है, मतलब आपने इसको कब पास किया है आप उसकी जानकारी प्रोवाइड करेंगे और उसके बाद इंसर्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद देखिए क्वालिफिकेशन आपकी ऐड हो जाएगी। तो जो भी क्वालिफिकेशन उस पोस्ट के लिए रिक्वायर्ड है उस पर आपको टिक करना होगा और उसके बाद आपको उसकी जानकारी यहाँ पर देखने को मिल जाती है। इसके बाद फ्रेंड्स जब आपकी डाटा यहाँ पर आ जाएगी, इसके बाद do you want to finally save वाले ऑप्शन पर आप क्लिक कर सकते हैं, मतलब डाटा को आप यहाँ पर सेव कर देंगे। सेव करने के बाद आप नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद आएगा आपका प्रीव्यू सेक्शन। प्रीव्यू सेक्शन को ध्यान से चेक कर लें, कोई भी गलती अगर आपको लगती है आप उसे सही कर लें, नहीं तो आप इसे डिक्लेयर करेंगे और उसके बाद पे ऑनलाइन वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे पेमेंट कंप्लीट करने के लिए। तो आप इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हैं पेमेंट करने के लिए। इस पर फ्रेंड्स क्लिक करने के बाद आपका फ्रेंड्स जो पोस्ट कोड है वो आपका यहाँ आ जाएगा और उसके बाद यहाँ पर पे ऑनलाइन का आपको ऑप्शन मिलेगा, आप इस पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपको देखिए थोड़ा सा वेट करना होगा, आपका जो पेमेंट गेटवे है ये ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर डेबिट कार्ड के माध्यम से, नेट बैंकिंग के माध्यम से या यूपीआई के माध्यम से आप पेमेंट कर सकते हैं। कोशिश कीजिए नेट बैंकिंग यूज़ करें, किसी भी बैंक की आप यूज़ कर सकते हैं। डेबिट कार्ड यूजर है तो अपने कार्ड का नंबर, कार्ड का एक्सपायरी डेट, कार्ड का सीवीवी नंबर और कार्ड होल्डर नेम आप यहाँ पर एंटर करेंगे और उसके बाद यहाँ से पे नाउ पर क्लिक कर देंगे और आपका जैसे ही पेमेंट यहाँ कंप्लीट होगा उसके बाद ही अपना फाइनल प्रिंट आउट निकाल कर अपने पास आप रख सकते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स जब आपका यहाँ पर सब चीज़ डिटेल्स कंप्लीट हो जाएंगी और आपका जो यहाँ पर फीस है वो भी आपकी यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगी। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन मिलता है प्रिंट एप्लीकेशन का, आप इस पर क्लिक करेंगे और जिस पोस्ट के लिए आपने आवेदन किया है वो आपको यहाँ मिल जाएगी। तो फ्रेंड्स यहाँ पर वही पोस्ट आपको मिलेगी जिन जिन के लिए आपने आवेदन किया हुआ है। आप उस पोस्ट को मान लीजिए यहाँ पर मैं अभी सिर्फ सैंपल के तौर पर दिखा रहा हूँ, आप उस पोस्ट को सेलेक्ट करेंगे जिसके लिए आपने आवेदन किया है और उसके बाद आप प्रिंट एप्लीकेशन पर क्लिक करके इसका जो प्रिंट आउट है वो सेव करके अपने पास रख सकते हैं फ्यूचर यूज के लिए, फ्यूचर रेफरेंस के लिए। तो यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने आपको सारी जानकारी प्रोवाइड कर दी है कैसे आप DSSSB का ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है और आप चाहते हैं ऐसे ही अपडेट्स आपको लगातार मिल सके तो लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए और बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last thanks for watching.